हेलो फ्रेंड्स, आज हम 12th class का जो हमारा चैप्टर था the interview, उसका सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। इसका पहला पार्ट हम कर चुके हैं। ये चैप्टर जो है दो पार्ट्स में डिवाइड था। पहले पार्ट में राइटर ने बताया था कि किस तरीके से अलग अलग लेखक और साहित्यकारों की इस interview यानी साक्षात्कार के प्रति अलग अलग प्रकार की राय है। कोई इसे अच्छा समझते हैं और कोई इसे बुरा समझते हैं। ज़्यादातर लोग इसे बुरा ही मानते हैं, यानी वे मानते हैं कि ये हमारी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करता है। तो इसी पूरी बात को बताने के बाद राइटर अब एक interview दे रहे हैं, यानी एक interview का पार्ट है। ये interview लिया गया है Umberto Eco का। Umberto Eco भी एक साहित्यकार हैं, उनका ये interview लिया गया है और इसके बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है। चलो अब इसको लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं। इसमें लिखा है, I am a professor who writes novels on Sunday. Umberto Eco की एक कही हुई बात को यहाँ पर कोट किया गया है। इन्वर्टेड कॉमा में लिखा गया है कि मैं एक प्रोफेसर हूँ जो नॉवेल्स जो है कभी कभी संडे को लिखते हैं, यानी मैं कभी कभी संडे को लिखता हूँ। इनका कहने का मतलब ये है कि नोवेल राइटिंग मेरा कोई प्रोफेशन नहीं है, यानी पेशेवर नोवेल राइटर मैं नहीं हूँ, बट संडे की जो फ्री टाइम मुझे मिलता है उसमें मैं नोवेल राइटिंग को एंजॉय करता हूँ। ये इनका मीनिंग है। आगे देखते हैं, the following is an extract. Extract का मतलब ये उद्धरण, ये लिया गया जो interview है ये कहाँ से लिया गया है, from an interview of Umberto Eco. ये Umberto Eco का interview है। The interviewer, अब interview लेने वाले कौन है, Mukund पद्मनाभन। ये जो है interview लेने वाले हैं और जो interview पे बैठे जिनका interview लिया जा रहा है वो है Umberto Eco, जो कि एक साहित्यकार हैं। फ्रॉम the Hindu, यानी the Hindu जो journalism है वहाँ से ये लिया जा रहा है, यानी उनके थ्रू ये लिया जा रहा है। The Umberto Eco a professor of university Bologna, ये इटली का एक प्लेस है बोलोग्ना। यहाँ क्या है, प्रोफेसर हैं, एक प्रोफेसर हैं यूनिवर्सिटी के। Had already acquired a formidable reputation, उन्होंने पहले ही एक बहुत अच्छी रेपुटेशन अपनी बना रखी है एज ए स्कॉलर, एक बहुत विद्वान आदमी के रूप में। For his idea on semiotics, उनके और अपने आइडियाज़ दिए हैं उन्होंने सेमियोटिक्स। सेमियोटिक्स क्या होता है, the study of sign, यानी साइन जो चिन्ह होते हैं उनकी स्टडी के ऊपर उन्होंने बहुत अच्छे अपने शोध दिए हैं, यानी विचार दिए हैं। लिटरेरी इंटरप्रिटेशन, इसके अलावा वो साहित्यिक व्याख्यान भी देते हैं। एंड मेडिवल एस्थेटिक्स, यानी मध्यकालीन एस्थेटिक का मतलब होता है जो यानी सौंदर्य को बहुत ज़्यादा प्रेज करते हैं, प्रशंसा करते हैं। मध्यकालीन यानी मेडिवल एस्थेटिक्स के लिए भी लिखा है इन्होंने। Before he turn to writing fiction, इससे पहले कि ये फिक्शन लिखते इन्होंने इतनी जगहों पर काम किया है। यहाँ पर तक क्लियर हो रहा होगा कि पहले ही वो उन्होंने अपनी रेपुटेशन किस रूप में बनाई है, एक स्कॉलर के रूप में। किस चीज़ के, सेमियोटिक्स के भी हैं, लिटरेरी इंटरप्रिटेशन भी देते हैं, मेडिवल एस्थेटिक्स भी हैं, और इसके बाद वो जो है टर्न होते हैं फिक्शन राइटिंग, फिक्शन के लिए, यानी नोवेल राइटिंग के लिए, लिटरेरी फिक्शन, साहित्यिक फिक्शन। और क्या क्या लिखा उन्होंने, साहित्य में लिखे fiction, academic text academic होते हैं जैसे जो स्कूलों के लिए, जो विद्यालयों के लिए जो टेक्स्ट बनाए जाते हैं, एसेज लिखे थे उन्होंने, बहुत ज़्यादा निबंध लिखे थे। चिल्ड्रंस बुक, बच्चों की कहानियों की बुक्स भी इन्होंने बहुत लिखी थी। इसके अलावा उन्होंने न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स भी दिए थे। और his written output is staggeringly large, उनका जो रिटन आउटपुट है यानी जो उन्होंने लिखा है वो स्टैगरिंगली अगर हम देखें ये होता है यानी बिल्कुल सेपरेट रूप से, अलग से अगर हम देखें, लार्ज बहुत ज़्यादा है, एंड वाइड रेंजिंग, बहुत उसका यानी उसका विस्तार बहुत ज़्यादा है। कहने का मतलब है बहुत ज़्यादा उन्होंने लिखा है। अब आगे पढ़ते हैं इनके बारे में, ये क्या कहते हैं। इन 1980 की बात करते हैं, he acquired the equivalent of intellectual super stardom. उन्होंने एक्वायर किया, क्या स्टार्ट किया, equivalent of intellectual super stardom, यानी जो इंटेलेक्चुअल सुपर स्टारडम का मतलब होता है यानी जो बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग राइटर होते हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। तो उनमें उन्होंने इक्विवेलेंट इक्वल वर्ड से बना हुआ है, यानी उन्हीं के बराबर अपना स्थान, अपनी जगह जो है उन्होंने एक्वायर कर ली थी। इतना अच्छा वो लिखने लगे थे। With the publication of the name of the rose, और किस वर्क के बाद, the name of the rose, ये इनका फेमस वर्क है। इस वर्क के फेमस होने के बाद वो जो है इक्वल हो गए किनके, जो सुपर स्टारडम थे, जो यानी जो बहुत ज़्यादा फेमस राइटर्स थे उनके लेवल पे आ गए। Which sold more than 10 million copy, जिसकी लगभग 10 मिलियन कॉपीज बिक चुकी हैं। आगे बढ़ते हैं Mukund, अब उनसे अगला क्वेश्चन किया जा रहा है, यहाँ पर तक तो उसके उनके बारे में बताया है, अब पढ़ते हैं। The English novelist and academic David Lodge once remarked, वो किसी और राइटर का नाम लेके कह रहे हैं कि जो डेविड लॉज हैं उन्होंने एक बार कहा था, क्या कहा था, I can not understand, मैं समझ नहीं पाया, how one man, कि किस तरीके से एक आदमी can do all the things he does, इतनी सारी चीज़ें कर लेता है जितना कि ये इको, यानी ये Umberto Eco करता है, यानी Umberto Eco इतनी सारी चीज़ें एक साथ कैसे कर लेता है। वो क्या है, वो प्रोफेसर भी हैं और वो सेमियोटिक्स में अपने वर्क यानी लेख भी लिखते हैं, जर्नलिस्ट भी हैं, इसके अलावा वो नोवेलिस्ट भी हैं, यानी वो कह रहे हैं इतनी सारी चीज़ें वो कैसे कर लेते हैं। अब Umberto Eco इसका आंसर दे रहे हैं, maybe I give the impression of doing many things, हो सकता है कि मैंने ऐसा इंप्रेशन, ऐसा प्रभाव छोड़ा हो कि मैं बहुत सारी चीज़ें करता हूँ, बट इन the end, लेकिन अंत में I am convinced, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा, I am always doing the same thing, मैं तो हमेशा एक ही चीज़ करता हूँ।
आपको ऐसा लगता है बट मैं तो हमेशा एक ही चीज़ करता हूँ, ऐसा वो कह रहे हैं। अब आगे Mukund पूछते हैं, विच चीज़, आप कौन सी चीज़ करते हैं, वो क्या है? Umberto Eco कहते हैं, ah now this is more difficult to explain, ये बताना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। I have some philosophical interest, फिर भी वो बता रहे हैं कि मुझे कुछ दार्शनिक इंटरेस्ट यानी दार्शनिक चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं, फिलोसॉफिकल चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं। And pursue them through my academic work, और मैं अपने एकेडमिक वर्क में भी जो स्कूल के लिए जो वर्क लिखता हूँ उनमें भी इसको डालता हूँ। एंड my novels, और मेरे नोवेल में भी आप ये फिलोसॉफिकल इंटरेस्ट देखेंगे। Even my books for children, यहाँ तक कि जो मैं बच्चों के लिए जो वर्क लिखता हूँ उसमें भी ये चीज़ आती है। What are about non violence, और बच्चों के लिए जो वर्क लिखता हूँ उसमें नॉन वायलेंस, अहिंसा के बारे में, पीस के बारे में तुमने देखा ही होगा। The same bunch of ethical, तो इसी तरीके का जो इथिकल नैतिक चीज़ें हैं, फिलोसॉफिकल चीज़ें हैं, इंटरेस्ट अदर जगह भी मैं लिखता रहता हूँ, तो मैं यही तो करता हूँ। And then I have a secret, और इसके अलावा मैं एक सीक्रेट आपको बताना चाहूँगा। कौन कह रहे हैं? Umberto Eco कह रहे हैं कि एक सीक्रेट भी है मेरा। Did you know what will happen if you eliminate the empty space from the universe? क्या तुम जानते हो कि क्या होगा यदि इस यूनिवर्स से एलिमिनेट करना यानी हटा देना, एलिमिनेट करना हटा देना यानी गेट छुटकारा पा लेना, बिल्कुल समाप्त कर देना। तो अगर एलिमिनेट कर दिया जाए, क्या एलिमिनेट कर दिया जाए? एम्प्टी स्पेस, जो भी खाली स्थान है इस पूरे यूनिवर्स में, जहाँ जहाँ खाली स्थान है अगर उसको हटा दिया जाए, in all the atoms, atoms क्या होते हैं? जो कण होते हैं, इनको अगर हटा दिया जाए, the universe will become as big as my fist, तो यूनिवर्स कितनी हो जाएगी? जितनी की मेरी मुट्ठी है, यानी मेरी मुट्ठी के बराबर यूनिवर्स हो जाएगा, यानी पूरा ब्रह्मांड मेरी मुट्ठी के बराबर हो जाएगा। अगर क्या होगा, उसके बीच का खाली स्थान हटा दिया जाए। अब आगे बता रहे हैं, सिमिलरली ठीक उसी तरीके से we have a lot of empty space, हमारे पास बहुत सारा खाली स्पेस होता है इन our lives, हमारी खुद की ज़िंदगी में। I call them interstitics, हम इसको क्या कहते हैं? इंटरस्टिक्स ये कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है? इंटरस्टिक्स का मतलब क्या होता है कि रिक्त स्थान, जिसको हम कहेंगे empty place. Say you are coming over to my place, example के तौर पर जब तुम ऊपर आ रहे थे, Umberto Eco उस interview लेने वाले से कह रहे हैं कि say you are coming over to my place, तुम मेरी जगह यानी मेरे घर पे आ रहे थे। You are in an elevator, यानी तुम एलिवेटर और लिफ्ट, तुम लिफ्ट से आ रहे थे। While you are coming up, और जब तुम ऊपर आ रहे थे, I am waiting for you, मैं तुम्हारा वेट कर रहा था। This is an interstices, तो ये क्या है? ये एक एम्प्टी स्पेस है, एन एम्प्टी स्पेस, यानी उस बीच ना तुम कुछ काम कर रहे हो ना मैं कर रहा हूँ। I work in empty space, तो मैंने उस एम्प्टी स्पेस में काम किया।
While waiting for your elevator to come up, इससे पहले कि मैं तुम्हारे एलिवेटर के आने का इंतजार करता, from the first to the third floor, पहली फ्लोर से यानी पहली मंजिल से तीसरी मंजिल तक आने का, I have already written an article, तो उस समय तुम्हारा वेट करने के बजाय मैंने क्या कर लिया, एक आर्टिकल लिख दिया। तो यानी मैंने वो ब्लैंक स्पेस फिल कर दिया। ये वो यहाँ पर बता रहे हैं, कह रहे हैं कि खाली समय का यूज कैसे मैंने किया, ये वो बता रहे हैं। अब Mukund अगला क्वेश्चन करते हैं उनसे। Not everyone can do that of course, हर कोई ऐसा नहीं कर सकता। Your non fictional writing, जो तुम्हारी नॉन फिक्शनल राइटिंग है, your scholarly work, और जो तुम्हारे विद्वत्तापूर्ण काम है, हैज ए सर्टेन प्लेफुल, वो कुछ प्लेफुल होते हैं यानी कुछ मजाकिया भी होते हैं, पर्सनल क्वालिटी अबाउट it, और कुछ पर्सनल उनकी व्यक्तिगत क्वालिटी भी उसमें होती है। It is a marked departure from the regular academic style, ये जो कि एकेडमिक में वर्क जो लिखते हो आप उससे बिल्कुल अलग है। Which is invariably depersonalised, जो कि डीपर्सनलाइज्ड है यानी पर्सनल उसमें व्यू नहीं आते हैं, and often dry and boring, और कभी कभी वो बहुत ज़्यादा ड्राई बोर भी हो जाता है। Have you consciously adopted the an informal approach, क्या आपने जानबूझ के ये अप्रोच, ये तरीका अपनाया है, और it is something that just came naturally to you, या ये ऐसा है कि ये खुद ही तुम्हारा लिखने का एक स्टाइल है, यानी जानबूझ के किया कि खुद ही आपकी स्टाइल है। तो Umberto Eco आंसर दे रहे हैं, when I presented my first doctoral dissertation, जब मैंने पहली बार अपनी डॉक्टोरल यानी जो भी उन्होंने शोध किया होगा उसकी थीसिस, थीसिस कहते हैं ना, वो जो थीसिस थी इन इटली, वो जब मैंने प्रेजेंट की थी, वन ऑफ the professor, तो एक जो प्रोफेसर थे उन्होंने कहा स्कॉलर्स जो विद्वान लोग होते हैं, learn a lot a certain subject, कि एक सब्जेक्ट में एक आदमी बहुत कुछ सीखता है। Then they make a lot of false hypothesis, और उसके बाद वो बहुत सारी हाइपोथेसिस यानी कल्पनाएं करता है, पहले सीखता है उसके बाद अपनी कल्पनाएं बना रहा है। Then they correct them, उसके बाद उन कल्पनाओं को करेक्ट करता है। एंड एट the end, और अंत में they put the conclusion, वो उसके बाद अपना कंक्लूजन देते हैं। You on the contrary, लेकिन तुमने तो बिल्कुल अलग ही किया। Told the story of your research, तुमने तो अपने रिसर्च की पूरी कहानी लिख दी। Even including your trial and error, यहाँ तक कि तुमने जो गलतियाँ शोध में की थी और एरर, वो सारे के सारे तुमने इसमें इंक्लूड कर दिए। At the same time he recognised I was right, और ठीक उसके बाद उस प्रोफेसर ने मुझसे कहा कि मैं बिल्कुल सही था।
Went on to publish my dissertation, और क्या कहा कि मैं अपने इस थीसिस को पब्लिश करूं एज ए बुक, एक बुक के रूप में, which meant he appreciate me. इसका मतलब क्या है कि वो मेरी इस बुक की बहुत ज़्यादा तारीफ कर रहे थे, अप्रिशिएट इसको कर रहे थे। At that point at the age of 22, जब मैं 22 साल का था, I understood scholarly books should be written the way I had done, कि जिस तरीके से मैंने आज लिखा है, जब मैं 22 साल का था मैं सोचता था कि इसी तरीके से बुक्स लिखनी चाहिए। बाय टेलिंग the story, कि हमें स्टोरी भी बतानी चाहिए, the research, कि हमने कैसे रिसर्च की। This is why my essay always have a narrative aspects. तो इसी की वजह से मेरे जो ऐसे होते हैं वो हमेशा नैरेटिव होते हैं, यानी उनमें वर्णन होता है किसी भी चीज़ का। And this is why probably, और शायद हो सकता है, I started writing narratives, इसीलिए मैंने यानी इस नोवेल को लिखना भी शुरू कर दिया। सो लेट, बहुत देर से शुरू किया, at the age of 50, लगभग 50 साल की एज में, मोर और लेस, जितना भी आप छोटा या कम या ज़्यादा लगाओ, ठीक, यानी 50 साल की एज में वो नोवेल लिखना शुरू कर रहे हैं। अब आगे बताते हैं, I remember that my dear friend Ronald Barthes. अब देखो कितनी अच्छी बात बता रहे हैं यहाँ पर। वो कहते हैं कि मेरा एक फ्रेंड है जो है रोनाल्ड बार्थेस, इसका नाम है, वॉज ऑलवेज फ्रस्ट्रेटेड, वो हमेशा क्या रहता है, फ्रस्ट्रेट रहता है, बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। That he was an essayist, कि वो एक एसेइस्ट है, not a novelist, कि मैं यानी वो नोवेलिस्ट नहीं है, एसेइस्ट है। He wanted to do creative writing, वो चाहता तो है कि वो क्रिएटिव राइटिंग करे, वन डे और अनदर, कि चाहे आज करूं या कल करूं, उसकी एक इच्छा है कि वो कभी ना कभी कुछ लिखे। बट he died, लेकिन इससे पहले उसकी डेथ हो गई। Before he could do so, इससे पहले कि वो ऐसा कुछ करता, इससे पहले उसकी डेथ हो गई। I never felt this kind of frustration, मुझे कभी इस तरीके का फ्रस्ट्रेशन नहीं हुआ। उसका कारण वो बता रहे हैं, I started writing novels, मैंने नोवेल राइटिंग जो स्टार्ट की बाय एक्सीडेंट, यानी अचानक शुरू करी, ऐसा कोई प्लान नहीं था। I had nothing to do, मेरे पास कुछ भी करने को नहीं था। वन डे, एक दिन, सो I started, इसलिए मैंने शुरू किया। Novels probably satisfied my taste of for narration, novel शायद मुझे सेटिस्फाई करते थे मेरा नरेशन, यानी मेरी वर्णन को, क्योंकि मुझे वर्णन करना बहुत अच्छा लगता था, तो उस चीज़ को वो सेटिस्फाई करता था, इसीलिए मैंने जो है नोवेल लिखना शुरू कर दिया। अब Mukund इस पर अगला क्वेश्चन करते हैं, टॉकिंग अबाउट नोवेल्स, नोवेल के बारे में बात करते हैं। From being a famous academic, यानी एकेडमिक विद्यालयों या शैक्षिक चीज़ों के लिए जो आपने लिखा है, उसके अलावा you went on to become spectacularly famous, बहुत ज़्यादा तुम फेमस हो, after the publication of the name of the rose, किसके बाद? जो उनका वर्क है the name of the rose, इस वर्क के बाद बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। You have written 5 novels, तुमने 5 नॉवेल्स लिखे हैं, against many more scholarly work, इसके अलावा अन्य स्कॉलरली वर्क भी लिखे हैं जो नॉन फिक्शन में है, at least more than 20 of them, लगभग 20 लिखे हैं। तो Umberto Eco उनको बीच में टोकते हुए कहते हैं ओवर 40, मैंने 40 लिखे हैं। ठीक है, अब आगे बताते हैं। देखिए Mukund फिर अगला क्वेश्चन कर रहे हैं। Mukund कहते हैं over 40, yes over 40 among them, अपनी गलती को सुधार रहे हैं और कह रहे हैं, हाँ पहले वो कह रहे थे ना कि 20 लिखे हैं, नाउ अब वो अपनी गलती को सुधार रहे हैं। अमंग देम, उनके बीच में, यानी उन जो 40 लिखे हैं उनके बीच में a seminal piece of work on semiotics, उसमें एक वर्क जो सेमियोटिक्स यानी स्टडी ऑफ साइन के बारे में भी है। But ask most people about Umberto Eco, लेकिन ज़्यादातर लोग जब Umberto Eco के बारे में पूछते हैं, they will say, वो क्या कहते हैं, oh he is a novelist, वो तो नोवेलिस्ट है। डज that bother you, क्या ये तुमको बोदर यानी परेशान करता है, क्या इस बात से तुम परेशान होते हो क्योंकि तुम एक सेमियोटिक्स यानी साइन की स्टडी करने वाले स्कॉलर हो, बट आपको नोवेलिस्ट के रूप में जाना जाता है, क्या आपको इससे परेशानी है? तो Umberto Eco आंसर दे रहे यस, हाँ, because I consider myself a university professor, क्योंकि मैं अपने आप को एक यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर समझता हूँ, who writes novels on Sunday, जो केवल संडे को नोवेल लिखता है। It is not a joke, ये जोक नहीं है। I participated in academic conferences, कि मैं एकेडमिक कॉन्फ्रेंसेज में भाग लेता हूँ, not meeting of pen clubs and writers, मैं राइटर्स और पेन क्लब की मीटिंग में कभी भाग नहीं लेता, यानी मैं राइटर नहीं हूँ, मैं एकेडमिक वर्क लिखता हूँ। I identity myself with the academic community, मैं अपने आप को एक एकेडमिक कम्युनिटी के रूप में रिप्रेजेंट करता हूँ, यानी अपने आप को तो मैं एकेडमिक कम्युनिटी का हिस्सा समझता हूँ। बट लेकिन ओके if they most, यानी यदि ज़्यादातर लोग have read only the novels, कि ज़्यादातर लोगों ने केवल नोवेल ही पढ़े हैं, and I know that by writing novels, कि मुझे पता है कि नोवेल्स को लिखने से I reach a higher audience, कि मैं बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाया हूँ। I can not expect to have 1 million reader with stuff of semiotics, मैं इस बात की कभी उम्मीद नहीं कर पाता कि अगर मैं केवल सेमियोटिक्स के बारे में कहता तो मैं 1 मिलियन रीडर्स तक नहीं पहुंच पाता, यानी मेरे नोवेल ने मुझे ज़्यादा लोगों तक पहुंचने का मौका दिया, तो इसलिए मुझे इस बात से कोई दुख नहीं है। अब Mukund अगला क्वेश्चन कर रहे हैं उनसे, which brings me to my next question, कह रहा है कि अब इस बात से मैं अगले क्वेश्चन पे आता हूँ। The Name of the Rose is very serious novel, ये बहुत ज़्यादा सीरियस नोवेल है। It is a detective yarn, इसमें बहुत ज़्यादा जासूसी चीज़ें हैं। One level but it also delves, delves means बहुत ज़्यादा खोजबीन करना, इनटू मेटाफिजिक्स, मेटाफिजिक्स का मतलब आध्यात्मिक चीज़ें, थियोलॉजी, मेडिवल हिस्ट्री, यानी ये सब चीज़ों को लेके ये कहानी चलती है। येट, लेकिन फिर भी it enjoyed a huge mass audience, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा लोग इसको पढ़ते और इसकी प्रशंसा करते हैं। ऐसा क्यों? Were you puzzled at all by this, क्या आपको पजल यानी आप परेशान नहीं होते इस बात से, आश्चर्यचकित नहीं होते कि ऐसा क्यों है? यानी इतनी सारी डिटेक्टिव भी है, थियोलॉजी भी है, मेटाफिजिकल भी है, मेडिवल हिस्ट्री भी है, इतना सारा तुमने इंक्लूड किया है एक नोवेल में, फिर भी लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा पसंद किया है। आगे Umberto Eco इसका आंसर दे रहे हैं, no journalist and are puzzled, journalist ज़्यादातर इस बात से पजल हो जाते हैं एंड कंफ्यूज हो जाते हैं यानी, एंड समटाइम पब्लिशर्स, और कभी कभी पब्लिशर भी यानी पजल हो जाते हैं। एंड this is because, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जर्नलिस्ट और पब्लिशर हैं वो क्या बिलीव करते हैं, that people like trash, क्योंकि जो नॉर्मल आदमी है, नॉर्मल जो लोग हैं, don't like difficult reading, वो मानते हैं कि जो कॉमन पीपल हैं वो डिफ़िकल्ट राइटिंग पसंद नहीं करते, ऐसा वो मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। Consider there are 6 million people on this planet, consider करो, सोचो कि इस पूरे प्लेनेट पे, इस पूरे अर्थ पे 6 बिलियन लोग हैं। The Name of the Rose sold between 10 and 15 million copies, और उतने लोगों में से 10 से 15 मिलियन कॉपीज मेरी बिक चुकी हैं। That means कितने ज़्यादा लोग इसको पढ़ते होंगे। सो इन अ वे, तो इस तरीके से I reached only a small percentage of readers, तो इसका मतलब है कि मैं तो बहुत कम लोगों तक पहुंचा हूं, but it is exactly this kind of readers who do not want easy experience. लेकिन इससे ये पता चलता है कि मैं उन लोगों तक पहुंचा हूं जो कि ईजी वाली बुक्स को पढ़ना पसंद नहीं करते हैं, और एटलीस्ट यहाँ तक कि don't always want this, और हमेशा ऐसा चाहते भी नहीं वो। आई my self, फिर अपने एग्जाम्पल दे रहे हैं कि मैं खुद भी एट 9 PM, रात को 9 बजे आफ्टर डिनर, डिनर के बाद वॉच टेलीविजन, टीवी देखता हूँ। वांट टू सी, क्या देखना चाहता हूँ टीवी में, इधर मिमाई, यानी ये उनका एक प्रोग्राम का नेम है, Miami Vices and Emergency Room, ये दोनों चीज़ें मैं देखना पसंद करता हूँ। I enjoy it, मुझे बहुत मज़ा आता है। I need it, मुझे इसकी ज़रूरत होती है, बट not all day, लेकिन पूरा दिन मैं इसको नहीं देख सकता, ठीक है।
आगे फिर Mukund उससे अगला क्वेश्चन करते हैं, could the huge success of the novel have anything to do with the fact that it deal with the period of medieval history? क्या ऐसा हो सकता है कि ये नोवेल को सक्सेस तब मिली, इसकी जो सक्सेस थी वो ये थी, इसी वजह से थी कि ये मेडिवल हिस्ट्री की बात करता है, क्या आप ऐसा समझते हैं? Mukund पूछ रहे हैं Umberto Eco से। तो Umberto Eco आंसर दे रहे हैं that's possible, ऐसा हो सकता है, but let me tell you, लेकिन मैं एक बात बताऊंगा, एक अनदर स्टोरी कहूँगा, because I often tell stories, मैं तो हमेशा कहानियाँ कहता हूँ, लाइक चाइनीज़ वाइज मैन, जिस तरीके से एक चाइनीज़ वाइज मैन कहता है, मैं कहानी तो कहता रहता हूँ। My American publisher said, मेरी एक अमेरिकन पब्लिशर हुआ करती थी, उसने मुझसे कहा, while she loved my book, जब उसको मेरी बुक बहुत पसंद आई, she did not accept to sell more than 300 copies, लेकिन उसने सोचा कि केवल 3000 कॉपीज़ ही मेरी बिक पाएंगी, in a country where nobody has seen cathedral and study Latin, कि ऐसे शहर में, क्योंकि इटली में वो बेच रहे हैं तो यहाँ पर कैथेड्रल और लैटिन स्टडी तो कम लोग करते हैं, तो इसलिए ऐसी बुक नहीं बिकेगी, ऐसा उसका मानना था। So I was given advance for 3000 copies, तो इसलिए मैंने 3000 कॉपी का एडवांस उसको दिया था। बट इन the end, लेकिन अंत में, it sold 2 और 3 मिलियन इन यूएस, लेकिन वो यूएस में 2 से 3 मिलियन कॉपियाँ बिक चुकी थी इस बुक की। तो इसका मतलब जो वो समझ रही थी वो गलत था। वो सोचती थी कि मुझे तो अच्छी लगी पर सबको पसंद नहीं आएगी, लेकिन उस चॉइस के बहुत सारे लोग वहाँ मौजूद थे। ठीक है, अब फिर वो बताते हैं ए लॉट ऑफ बुक्स, बहुत सारी जो किताबें हैं, have been written about the medieval past, कि बहुत सारी बुक्स ऐसी हैं जो कि मेडिवल पास्ट पे लिखी गई हैं, बिफोर माइन, मुझसे भी पहले। I think, मैं सोचता हूँ, राइटर कह रहे हैं कि I think the success of the book, इस बुक की जो सक्सेस है, is a misery, ये एक रहस्य है, मिस्ट्री है ये। Nobody can predict it, कोई बता नहीं सकता, कोई भविष्यवाणी नहीं कर सकता। I think if I had written the name of the rose, मैं सोचता हूँ कि अगर मैंने the name of the rose जो बुक लिखी है वो लिखी होती 10 ईयर अर्लियर, 10 साल पहले, और 10 ईयर लेटर या 10 साल के बाद, it would not have been the same, तो ये इतनी ज़्यादा फेमस नहीं होती। वाई it worked, ऐसा क्यों होता है, एट the same time, ठीक उसी तरीके से ये भी एक मिस्ट्री है, यानी ये भी एक रहस्य है, तो कोई नहीं बता सकता कि किस समय कौन सी बुक फेमस हो जाएगी, ऐसा वो हमको कहना चाह रहे हैं। तो ये था Umberto Eco का interview जो कि Mukund ने लिया था, और इसके थ्रू वो ये बताना चाह रहे हैं कि कैसे उनकी जर्नी जो है एज ए राइटर कंप्लीट हुई। ठीक, तो यहाँ पर ये चैप्टर फिनिश होता है। Thanks for listening to me, और अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो आप इस चैनल को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thanks.